Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? उम्मीद करती हूँ स्वस्थ होंगे, अपना ख्याल रख रहे होंगे, खुद को पॉजिटिव और हील कर रहे होंगे। Viewers, आज मैं करने वाली हूँ आपके लिए एक और न्यू रीडिंग और इस रीडिंग में हम देखेंगे आपके पर्सन का आपको लेके थॉट ऑफ माइंड क्या है, वो आपको लेके क्या बात करते हैं, आपके लिए क्या सोचते हैं आपके पर्सन। ओके, सो एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, इसमें हम उनकी फीलिंग्स भी देखेंगे, आपके लिए किस तरह की भावनाएँ हैं आपके पर्सन की। एक जनरल कलेक्टिव रीडिंग है, timeless reading है। इस रीडिंग को आप कभी भी किसी भी व्यक्ति के लिए देख सकते हैं। जनरल प्रेडिक्शन है Viewers, इस बात का ध्यान रखें किसी एक पर्सन को लेके रीडिंग नहीं हो रही है, मे बी आपसे हर बात रेजोनेट ना हो, तो जितना रेजोनेट होता है, जितनी बातें आपसे मैच करती हैं उन्हें रखें, बाकी को इग्नोर करें। वीडियो अगर आपसे रेजोनेट होती तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें ऐसी और वीडियोज़ के लिए। अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हैं Viewers तो वीडियो में दिए हुए नंबर पर आप मुझे कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, पर्सनल रीडिंग चार्जेबल रहेगी। ओके, सो लेट्स सी यहाँ पे आपके पर्सन का आपको लेके थॉट ऑफ माइंड क्या है, वो आपको लेके मे बी क्या बात करते हैं, अगर करते होंगे तो हम देख लेंगे, ठीक है। सो प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स हमें बताएं मेरे Viewers के लिए इनकी ट्रू फीलिंग क्या है और वो इनको लेके क्या सोचते हैं, क्या बात करते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स हमें बताएं मेरे Viewers के लिए इनके पार्टनर के क्या थॉट है। Okay, so we have sun, okay, five of pentacle, page of pentacle, ace of sword, six of cups and the eight of pentacle. मुझे एक कार्ड और चाहिए होगा। सेवन ऑफ कप्स, ठीक है। बॉटम से आ रहा है टू ऑफ पेंटिकल। राशि मैं आपको बता दूं, Taurus, Virgo, Capricorn, Gemini, Libra, Aquarius, Cancer, Scorpio, Pisces, ठीक है। सिंह राशि आपके लिए इंपॉर्टेंट हो सकती है यहाँ पे। हम्म, नंबर एट सिक्स वन सेवन काफ़ी इंपॉर्टेंट नंबर है, फाइव भी है, टू भी है, ठीक है। सो लेट्स सी यहाँ पे मैं इन कार्ड्स को क्लेरिफाई करूँगी। वैसे अगर देखा जाए यहाँ पर आपके पर्सन का सबसे पहले आपको लेके एक माइंडसेट आता है। As you can see this card, ठीक है, उनके दिल दिमाग में आप हर वक्त रहते हो, ठीक है। वो आपके बारे में काफ़ी सोचते हैं, काफ़ी वो आपको मतलब ऐसा नज़र आ रहा है जैसे उनके मन में आपको लेके, उनके दिमाग में आपको लेके हर वक्त कुछ ना कुछ चलता रहता है, थॉट चलते रहते हैं। बट वो थॉट है क्या? वो थॉट है आपके कनेक्शन को लेके, आपके प्यार को लेके, आपके साथ में जो स-, उनके संबंध रहे हैं उसको लेके, आप दोनों के बीच में क्या-क्या हुआ, कैसे कैसे हुआ, किस तरह से आप दोनों का रिलेशनशिप चला, ठीक है। <clears throat> आप उनके लिए क्या फ़ील करते थे, वो आपके लिए क्या फ़ील करते थे, आप दोनों के बीच में कितनी इंटीमेसी रही, ये सब कुछ आपके पर्सन यहाँ पे सोचते हैं हंड्रेड परसेंट, ठीक है। लेकिन यहाँ पे ऐसा भी नज़र आ रहा है ये जो व्यक्ति हैं आपको अवॉइड कर रहे हैं और अपने इस फीलिंग को डिस्ट्रैक्ट कर रहे हैं और इस फीलिंग को रोकने के लिए या फिर इस फीलिंग को कंट्रोल करने के लिए जो इस पर्सन के मन में आ रही है, ये अपने आप को ज़्यादा से ज़्यादा किसी ना किसी काम में बिज़ी रखते हैं, ठीक है। कोई भी काम ढूंढते रहेंगे, उसमें बिज़ी रखेंगे और मतलब अपने आप को बिज़ी रखना इस पर्सन की ये कहूँ मजबूरी है या फिर इस पर्सन को यही तरीका समझ में आता है कि आपका जो इस पर्सन के ऊपर जो प्यार रहता है, जो फीलिंग रहती है, वो इस पर्सन को बेचैन बहुत करती है। ये आपके बारे में फिर जानने लगते हैं, सर्चिंग करने लगते हैं, गूगल पे, गूगल नहीं कहूँगी मतलब सोशल मीडिया जो भी है, ठीक है। जैसे कहते हैं ना हम किसी के बारे में हमें उत्सुकता होती है कि यार इस पर्सन के बारे में और जानो, ये अपनी लाइफ में क्या कर रही है, ये अपनी लाइफ में क्या कर रहा है, ठीक है, ये कोई मेरे लिए पोस्ट डाल रही है, ये डाल रहा है, मतलब कुछ ऐसा है जो मेरे से कनेक्टेड होता हो, तो ऐसा कुछ यहाँ पे नज़र आ रहा है आपको लेके। इस पर्सन की जो उत्सुकता है वो इस पर्सन को फिर किसी और चीज़ में लगने नहीं देती या फोकस नहीं बनाने देती है। तो ये डिस्ट्रैक्ट बहुत होते हैं आपको लेके। मैं ऐसा नज़र आ रहा है कि बेशक अपने आप को काम में बिजी रखते हैं पर इनका डिस्ट्रैक्शन जो है वो आप हो, ठीक है। तो ये एनर्जी गाइज यहाँ पे जैसे कि ये पढ़ाई करने बैठेंगे तो इनका मन उठ उचट जाएगा अगर ये स्टूडेंट है तो। काम करने बैठेंगे, सपोज करो लैपटॉप पे काम करने बैठे हैं, मोबाइल पे करने बैठे हैं, तो उनका मन उचट जाएगा। ऑफिस में है तो काम करते करते आपके बारे में सोचने लग जाएंगे, ख्यालों में खो जाएंगे। इस तरह की एनर्जीज हैं यहाँ पे, सारी एनर्जीज यही दिखाई दे रही है कि इनका जो मन है वो इनके काम में भी नहीं लग रहा है, ठीक है। अगर घर में हाउस वाइफ हैं या फिर वैसे हैं, फीमेल हैं, तो कहीं ना कहीं इनका जो डिस्ट्रैक्शन है वो आप हो। और इस पर्सन को ये लगता है कि यार मैं क्या करूं, मुझे इसकी इतनी याद क्यों आती है, या फिर ये पर्सन मेरे दिमाग में इतना क्यों चलता है। तो right now they think about you. मैं यहाँ पे यही कहूँगी स्टिल, क्योंकि इस तरह के सीक्वेंस के कार्ड आ गए सीधे सीधे, तो एक ही बता रहे हैं, they still may be working, काम कर रहे हों कहीं पे, ठीक है, कहीं पे बिजी हों किसी, अ, किसी भी चीज़ में, बट उनका जो दिमाग है वो बार बार मतलब उचट खा रहा है और अपने काम को छोड़ के ये पर्सन आपके बारे में सोच रहे हैं, बैठे हुए हैं, और इनको ये समझ में नहीं आ रहा कि अब ये करें तो करें क्या, मतलब क्या हो ऐसा कि जिससे ये इस फीलिंग से बाहर आ सके, या फिर आपको अगर बताएं अपनी फीलिंग तो बताना है या नहीं है, ये सब चीज़ें यहाँ पे नज़र भी आती हैं। हाँ, ये भी है Viewers कि ये जो पर्सन है मे बी आपके साथ में इस समय नहीं है, दूर है। एक तो हमने ऑब्वियसली देखा कि कहीं बिजी हो सकते हैं काम वगैरह में किसी, अ, किसी भी वजह से। दूसरा यहाँ पे मैं देख रही हूँ इस पर्सन की लाइफ में कुछ हुआ है, ठीक है, जिसकी वजह से ये जो पर्सन है ना, ये आपको अपनी फीलिंग खुद नहीं बता पा रहे हैं। As you can see this card जो कहीं ना कहीं दिखा रहा है ये जो व्यक्ति है ये आपको मिस तो बहुत कर रहे हैं, ठीक है, लेकिन खुद ने ही, इस पर्सन ने खुद ने ही, अगर चाहें तो देखो ये डोर है और ये की रखी हुई है, खोलें और अपनी लाइफ में आगे बढ़ें, ठीक है, और कहीं ना कहीं इस कैद से बाहर निकलें। बट ये पर्सन अपने आप को इन्होंने खुद ही कैद कर रखा है, टॉर्चर कर रखा है कहीं ना कहीं पास्ट के अंदर, ठीक है, क्योंकि ये ये यहाँ पे कह रहे हैं कि कुछ हुआ है पास्ट के अंदर, कोई गलती हुई है और उस गलती की वजह से, गलती या फिर हम bad investment, bad decision, some kind of कि कुछ ना कुछ ऐसा हो गया जिससे ये जो व्यक्ति हैं ये आपके साथ में आगे बढ़ नहीं पा रहे हैं, आपसे कनेक्ट नहीं कर पा रहे, even though they think about you, कहीं ना कहीं ऐसा नज़र आ रहा है, ठीक है। हमारे यहाँ के कुत्ते भी ऐसे हैं, अपनी टेरिटरी के लिए कोई अनजान आ जाए तो उसको घुसने नहीं देते हैं, ठीक है, फाइट करने लगते हैं। <laughs> तो आपके पर्सन की एनर्जीज की हम बात कर रहे थे, तो यहाँ पे बस ऐसा नज़र आ रहा है कि ये जो व्यक्ति हैं ये अपनी लाइफ में ना एक जो हम कह सकते हैं कि आप भी कहूँगी इसमें, इसमें आप भी शामिल हो, they can also feel the energy of you, आपके पर्सन भी फील कर पाते हैं कि कहीं ना कहीं आप भी इस कनेक्शन में उसी तरह से स्टक हो जिस तरह से आपके पर्सन स्टक हैं, ठीक है। आप कहते हैं ना कि जैसे यार आधा रास्ता तय कर लिया, ठीक है, आधा रास्ता हमने तय कर लिया, हमने सोचा था कि यार क्या कहते हैं हमें वहाँ जाना है और हमारा ये काम है, हमें ये काम करना है, लेकिन कुछ समय बाद जब आधा रास्ता तय हो गया तो पता चला जिस काम से हम निकले थे उस चीज़ को लेके हमारी जो प्रिपरेशन है वो पूरी नहीं है, या फिर हमारे पास में कुछ ऐसा है जो छूट गया हमारा घर पे हमारे। तो अब आधा रास्ता तय हो गया, यानी आधी मंजिल तय होने के बाद में वापस से जाना, क्योंकि उस मंजिल तक पहुँचने के लिए वो हमें चाहिए, समथिंग लाइक जो एग्जांपल दे रही हूँ मे भी आपको समझ में आए, क्योंकि कहने का मतलब क्या है कि आधा रास्ता तय करने के बाद में पता चल रहा है कि ये चीज़ें अब इसमें ये कमी है, या फिर हमारी प्रिपरेशन पूरी नहीं है, या फिर ये गलती हमसे हो गई है। तो अब वापस से लौटना और फिर से न्यू बिगनिंग करना, फिर से अपनी लाइफ को रीस्टार्ट देना, ये एक डिफ़िकल्ट हो जाता है, ठीक है। तो वो ये मुझे मैसेज मिल रहा है कि कहीं ना कहीं वो भी आपके साथ में एक सफ़र आधा तय कर चुके हैं और आप भी उनके साथ में तय कर चुके हैं, लेकिन पता चल रहा है कि ये सफ़र में तो कहीं ना कहीं या तो पता ही गलत है, जो हम पता लेके निकले वो पता गलत है, या फिर हमारी प्रिपरेशन हमारी कहीं ना कहीं वो सही नहीं है, या फिर हमसे कोई गलती हो गई है। तो इतना जो सफ़र तय किया वो क्या यूज़लेस हो गया, तो उसको क्या करे, कैसे सॉर्ट आउट करे। तो पर्सन वहाँ पे स्टक हो गया है, अब वो ना तो वापस जा जाना चाहता है, और ना ही अपनी लाइफ में आगे बढ़ सकता है, क्योंकि वहाँ पे लग रहा है कि मंजिल तक पहुँचेंगे लेकिन मंजिल नहीं मिलेगी, ठीक है। तो आई थिंक सो ये एग्जाम्पल काफ़ी बेहतर है उन लोगों के लिए जिनको समझ में आ रहा है कि रिलेशनशिप आधा आपका चल चुका है और आप कहीं ना कहीं डेस्टिनेशन तक जब पहुँचने वाले थे तो पता चला कि ये गलती हो गई है। तो वो एनर्जी गाइज मुझे नज़र आ रही है। तो आपके पर्सन की जो सिचुएशन है वो यही है इस वक्त कि वो चाहते हैं कि ये जो प्रॉब्लम हुई है आपके कनेक्शन के अंदर ये यहीं पे रिजॉल्व हो जाए, ठीक है, ये यहीं पे सॉर्ट आउट हो जाए, क्योंकि वापस से लौटना, वापस से रीस्टार्ट करना ये पॉसिबल नहीं हो पाएगा। मे बी कुछ लोगों के लिए, कुछ जैसे कहते हैं ना एक एज फैक्टर आ जाता है, कुछ कॉम्प्लिकेशंस आ जाती हैं, ठीक है। तो लाइफ की जो टाइम निकल गया वो रिटर्न बैक नहीं हो सकता, है ना। हम गाड़ी रिवर्स लेके वापस से नहीं आ सकते, समटाइम ये चीज़ें हो जाती हैं। तो यहाँ पे ओवरकम करने वाली एनर्जी, क्योंकि यहाँ पर आपके पर्सन भी व्यूअर्स यहाँ पे एक ऐसी सिचुएशन में है जहाँ पर वो भी टेन ऑफ सोर्ड की सिचुएशन में है, ठीक है। डिफ़िकल्ट टाइम से या फिर कहें कि बिल्कुल परेशानियों से जूझ रहे हैं और ये चाहते हैं कि ये जो परेशानी आ गई आपके कनेक्शन में वो यहीं पर रिजॉल्व हो जाए, so that they can move forward, आपके साथ में आगे बढ़ सकें, या फिर ये जो टाइम है ये वेस्ट ना जाए आपके कनेक्शन का। सो आई थिंक सो आपको इससे काफ़ी समझ में आया होगा, क्योंकि कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ तो कॉम्प्लिकेशंस हैं यहाँ पे। ये कार्ड ऐसे ही नहीं आया जो यहाँ पर आया है, ठीक है। तो मे बी एग्जाम्पल में भी आपको मैं डायरेक्टली समझा नहीं पाई, क्योंकि मुझे इतना डीप में मतलब ये कह सकती हूँ कि क्या प्रॉब्लम आई है वो हमने यहाँ पे नहीं देखी है, but there is something is a problem. लेकिन वो प्रॉब्लम ऐसी है जिसमें हम ना तो मूव बैक कर सकते हैं ना मूव फॉरवर्ड कर सकते हैं। स्टक है इंसान, बीच में स्टक हो गया है। फाइव ऑफ पेंटिकल की एनर्जी यहाँ पे स्टकनेस को दिखा रही है, ठीक है। सो और यहाँ पे और भी हम देख लेते हैं कि क्या आ रही है एनर्जी आपके लिए। Please universe angels and cards को क्लेरिफाई करें। सन की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है? प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स यहाँ पे क्लेरिफाई करें, सन की एनर्जी यहाँ पे क्यों आई है? Okay, so we have rebel number four energy है। फाइव ऑफ पेंटिकल को यहाँ पे यूनिवर्स क्लेरिफाई करें। हाँ देखो है ना वही, यही तो मैं कह रही हूँ आपसे। पेज ऑफ पेंटिकल को यहाँ पे यूनिवर्स एंजल्स क्लेरिफाई करें। हम्म देखो आगे फ्यूचर नज़र नहीं आ रहा है ना, यही एग्जाम्पल है, बिल्कुल परफेक्ट एग्जाम्पल दिया है मैंने आपको। आई थिंक सो आपको समझ में आया हो या फिर मैं समझा पाई हूँ, अगर नहीं समझा पाई तो आई एम सॉरी, बट कहीं ना कहीं आपके कनेक्शन की रियलिटी है। पीछे जाओगे तो वही कॉम्प्लिकेशन है, वही सब कुछ झेलना पड़ेगा, वही सब कुछ चीज़ें रीस्टार्ट करनी पड़ेंगी, शुरू से शुरुआत करनी पड़ेगी। और आगे चलते हो तो आगे आगे नज़र आ रहा कुछ है ही नहीं। तो क्या करे इंसान अपनी लाइफ में, कैसे चीज़ों को बैलेंस करे? इसीलिए आपके पर्सन यहाँ पे कह रहे हैं कि ये सिचुएशन अगर मेरी यहीं पे सॉल्व हो जाए तो कहीं ना कहीं मेरी लाइफ में जो ये गम आया हुआ है वो खुशियों में परिवर्तित हो जाएगा, ठीक है। तो वो आपके साथ में रिलेशनशिप तो चाहते हैं, ऐसा नहीं है कि रिश्ता नहीं चाहते हैं। कुछ लोगों के पार्टनर यस डेफिनेटली वो आज भी इसी उधेड़बुन में लगे हुए हैं कि कैसे वो अपनी लाइफ में वो आपके साथ में कनेक्ट हो सकें, वो आपसे जुड़ सकें, ठीक है। हम्म, इस पर्सन के मन में आपसे जुड़ने की बहुत चाहत है। अगर आप यहाँ पे देखेंगे कार्ड भी आपके लिए खुद जंप करके आया है। आउटसाइडर का नंबर फाइव की एनर्जी है, ठीक है। यानी कहीं ना कहीं इस पर्सन के दिमाग में यही है कि वो आज भी आपसे कनेक्ट होना ही चाहते हैं, ठीक है। उनके दिमाग में, उनके दिल में आज भी आप ही हो और वो पर्सन जो है वो आपका प्यार, आपका साथ अपनी लाइफ में चाहते हुए नज़र आ रहे हैं। सिक्स ऑफ कप्स यहाँ पे दिखा रहा है मैनिफेस्टेशन को कि विदाउट यू इस पर्सन की लाइफ में जैसे कुछ है ही नहीं, है ना। अकेले पड़ गए हैं, तन्हा पड़ रहे हैं। आ, उनका जो पूरा संसार है वो आपके इर्द गिर्द मुझे यहाँ पे जैसे कहते हैं ना घूमता हुआ, सरवाइव करता हुआ, जैसे कि आ, वो तेरे नाम से शुरू तेरे नाम से ख़त्म, है ना। बस मोहब्बत का यही कुछ ऐसा जैसे कहते हैं ना अंजाम सा हो गया है, कुछ ऐसी सी एनर्जी है यहाँ पे। ना गाना तो आपको पता ही चल चल गया है ये गाना क्या है आपके लिए, बट कुछ ऐसी एनर्जी है जैसे कि उनका उनका जो माइंडसेट है इस समय वो आप पे ही शुरू होता है, आपके नाम से शुरू होता है। जैसे दिन आपके नाम से शुरू हुआ और दिन आपके नाम पे ही आपके आपके बारे में सोचते सोचते ख़त्म हो गया। एक सर्किल है जैसे दिन और रात का, वो आपके ऊपर ही चलता हुआ नजर आ रहा है। एट ऑफ पेंटिकल की एनर्जी को यहाँ पे यूनिवर्स एंजल्स क्लैरिफाई करें। ओके, प्रोजेक्शन, तो आप उनको बहुत ज़्यादा दिखाई देते हो हर जगह, हर हर वक्त, हर जगह वो आपको महसूस करते हैं, ठीक है। जैसे होता है ना हम किसी को फील करते हैं, किसी की एनर्जी, तो वैसी एनर्जी है व्यूवर्स। और आपको ये कहीं ना कहीं अपनी लाइफ में इतना ज़्यादा फील करने लगे अपने आसपास कि इनकी लाइफ में ही इनका जो संतुलन है वो अप एंड डाउन हो गया है बहुत ज़्यादा, और ये समझ नहीं पा रहे हैं करूँ तो करूँ क्या, जाऊँ तो जाऊँ कहाँ, ठीक है, क्या करना चाहिए। चाहते तो बहुत कुछ है, मैं ये बोलूँगी इस पर्सन की आपसे लेके आज भी चाहते बहुत ज़्यादा है कि मैं ये ट्राई कर लूँ, मैं वो ट्राई कर लूँ, क्या कर सकता हूँ, लेकिन उसका रिज़ल्ट क्या रहेगा, कॉन्सिक्वेंसेस भी तो होते हैं। हर एक एक्शन के दो साइड होते हैं, एक प्रॉज एंड कॉन्स, ठीक है। तो इनको दोनों के बारे में सोचना पड़ रहा है, यानी कि जो सिचुएशन है वो इतनी ईजी नहीं है आपके कनेक्शन में कि उसको ईजिली रूल आउट कर सके, ठीक है। सो लेट्स सी आपके लिए एंजलिक मैसेज क्या आ रहे हैं, उसके बाद हम इनके ट्रू हार्ट मैसेज देख लेंगे। सो एंजल्स मुझे बताएं इस कनेक्शन में क्या होने वाला है, आप इनके लिए क्या सोच के बैठे हैं इस कनेक्शन को लेके। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स मुझे बताएं इस कनेक्शन में क्या होने वाला है या मेरे व्यूवर्स को क्या करना चाहिए, प्लीज़ हम वो हमें बताएं, गाइड करें। ओके, तो आपके कनेक्शन में चेंज आने वाला है, बहुत पावरफुल और बड़ा चेंज रहेगा, एक मेजर शिफ्ट यहाँ पे है, ठीक है। एक्लिप्स की एनर्जी तो आप जानते ही हो कितनी पावरफुल होती है कि लाइफ में बहुत कुछ उसके होने से ही चेंज हो जाता है, ठीक है। तो आपकी लाइफ में भी ऐसा ही टाइम चल रहा है जहाँ पर आप लोग एक एक्लिप्स की एनर्जी में आ गए हो, मतलब कहते हैं ना एक ग्रहण लग गया, एक पॉज आ गया आपकी रिलेशनशिप के अंदर और चीज़ें बेहतर होती हुई नहीं नज़र आ रही, आप झटपटा रहे हो, सब चीज़ें नेगेटिव हो रही हैं, टॉक्सिक हो रही हैं, बट ये ग्रहण काल भी निकल जाएगा और जैसे ही निकलेगा एकदम से बहुत मेजर शिफ्ट आएगा, चेंज आएगा, ठीक है। सो यहाँ पर आपके लिए क्या बोला जा रहा है, ये जो टाइम चल रहा है आपके कनेक्शन के अंदर, यूनिवर्स वांट टू से कि इसमें आप दोनों का एक दूसरे के लिए जो प्यार है, जो कमिटमेंट है, जो आपकी डिज़ायर है, जो वो टेस्ट की जा रही है कि यार आपका प्यार सच्चा है या नहीं है, आप लाइफ के अप एंड डाउन को किस तरह से डील कर सकते हो, क्योंकि लाइफ में अप एंड डाउन्स आते ही रहते हैं, किसी की लाइफ ऐसी नहीं है जो बिल्कुल स्मूथ चल रही हो, ठीक है। तो ये भी एक तरह का टेस्ट है जहाँ पर आप दोनों का एक दूसरे के लिए प्यार कितना स्ट्रांग है और कितना आप एक दूसरे के लिए डिवोटी हो, कितना फाइट कर सकते हो अगेंस्ट द सिचुएशन। तो ये चीज़ें यहाँ पर टेस्ट की जा रही हैं। सो अपने कमिटमेंट पे यानी अपने लव पे आपको स्टिक रहने की ज़रूरत है। मेडिटेट करें आप लोग, ठीक है। ऐसे टाइम में जब आपके इमोशंस बहुत हाई होते हैं, आपको बहुत ज़्यादा लो फील होता है, आपको लगता है कि जैसे कि तरह की सफोकेशन हो गई है, है ना, कुछ सही नहीं हो रहा है, तो उस टाइम पे कुछ नहीं करना, क्योंकि जब आपके हाथ में ही कुछ नहीं है, जब यूनिवर्स को ही सब कुछ करना है और आपकी सिर्फ कमिटमेंट को टेस्ट किया जा रहा है, तो आप मेडिटेट करें, ठीक है। तो ये आपके लिए क्या रहेगा, आपको उस नेगेटिव टाइम से या फिर उस समय से, अ, उस सफोकेशन से बाहर निकालने में आपकी मदद करेगा। And the last card for you, and new romantic cycle will begin. तो आपके लिए क्या आ रहा है, जस्टिस, ठीक है। आपके लिए अगर आप लोग अपनी कमिटमेंट में पास हो जाते हो, अगर पास हो जाते हो, जो लोग हार जाएंगे उनके लिए नहीं है ये मैसेज। प्यार त्याग मांगता है, प्यार बहुत कुछ सेक्रीफाइस करवाता है अपनी लाइफ में, आपसे आपसे ऐसे ऐसे काम करवा जाएगा, जैसे कहते हैं ना, प्यार एक आग का दरिया है और डूब के जाना। जिन लोगों ने प्यार किया है वो चीज़ को समझ सकते हैं। प्यार को पाना इस दुनिया में इतना ईजी नहीं है, प्यार करना बहुत ईजी है, प्यार निभाना बहुत मुश्किल है, ठीक है। कहते हैं ना, ज़िंदगी जीना बड़ा डिफ़िकल्ट है यारो, लाइफ में मौत तो बहुत आसान है, ठीक है। तो वही है कि अगर आपको ये कनेक्शन चाहिए तो भाई आपको दरिए से, आग के दरिए से गुजरना ही पड़ेगा। और जब गुजर जाओगे, जो लोग इसमें पास हो जाएंगे उनके लिए जस्टिस है और न्यू रोमांटिक साइकिल आपकी बिगिन होगी, यानी आपकी लाइफ में सक्सेस आपको मिल के ही रहेगी। तो यूनिवर्स के आपको मैसेज क्लियर कट है, new start is coming, new start आपके कनेक्शन में होगी, सही है। तो जो लोगों को मैंने एग्जाम्पल दिया था ना, आप लोग स्टक हो तो कोई बात नहीं है, स्टकनेस आ जाती है लाइफ में, लेकिन उसमें कोई ना कोई समाधान भी आपके सामने खुद आएगा। बस आपको स्टिक रहना अपने डिसीजन के ऊपर। लेट्स सी आपके लिए पर्सन आपके क्या मैसेज यहाँ पे देना चाहते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स उनके ट्रू हार्ट मैसेजेस, उनके लव मैसेजेस मेरे Viewers तक पहुँचाएँ, प्लीज़ गाइड करें।
It took me long to realise your worth, उनको आपकी वर्थ को रियलाइज़ करने में काफ़ी समय लग गया, ठीक है। यानी कि यार आप उनके लिए कितने ज़रूरी हो, है ना। तो ये चीज़ें समझ में आई लेकिन बाद में समझ में आई। मे बी इसमें कहीं ना कहीं उनको रियलाइजेशन में चीज़ें प्रोसेस में, मतलब कुछ लोगों की एनर्जी काफ़ी फास्ट होती, काफ़ी स्लो होती है, तो ये एनर्जी रही है। We were a mess you and I, but you captivated my soul in many ways. तो आप लोग एक दूसरे के लिए मतलब, मतलब ऐसा हो सकता है कि आपका कनेक्शन कुछ ऐसा है जहाँ पे चीज़ें बहुत इजी नहीं हैं, ठीक है। आप लोग डिफरेंट डिफरेंट कल्चर से, डिफरेंट एज से, डिफरेंट स्टेटस से, maybe single married something like that, कुछ बिलोंग करते हो। अगर देखा जाए तो जिसमें कोई सिमिलैरिटी नहीं है, है ना। बन गया कनेक्शन बस, क्योंकि एक दूसरे के लिए प्यार फील हुआ और कनेक्शन बन गया। तो कुछ आप लोगों के बीच में ऐसा है जो कि जिसको सुलझा पाना ही बड़ा मुश्किल है, बट आप एक ऐसे पर्सन हो जो इनकी सोल को टच करता है, ठीक है, जो इनकी सोल को हील करता है, जो इनकी सोल को वो करार देता है जो किसी और से नहीं मिलता, ठीक है। I can never forget you, आपके पर्सन आपको भूल नहीं सकते हैं, ठीक है। वही ये पीछे भी नहीं जा सकते, आगे भी नहीं बढ़ सकते हैं, स्टक सिचुएशन है। I dreamed about you last night, तो इन्होंने आपके बारे में ड्रीम देखा है। वही मैंने बताया था, जैसे कि होता है ना थॉट बहुत ज़्यादा दिमाग में आना, तो वही एनर्जी है, ठीक है। और उससे निकलने के लिए इन्होंने क्या किया वो भी मैंने आपको यहाँ पे बताया। And the last message, I was just flirting, I was not serious. मैं फ्लर्ट कर रहा था, मैं सीरियस नहीं था या नहीं थी, लेकिन नाउ दे बिकम सीरियस, ठीक है, ऐसा कुछ यहाँ पे नज़र आ रहा है। हम्म, your emptiness in my soul without you, मतलब आप, आपकी, आपके पार्टनर की जो सोल है, ठीक है, तो वो एक खाली खाली सा पन महसूस करती है आपके बिना, ठीक है। तो इनको कहीं ना कहीं रियलाइजेशन है, मे बी आपके पर्सन पहले आपको लेके कमिटेड नहीं थे, फ्लर्ट की एनर्जी में थे। ये देखो मैसेज हर एक से रेजोनेट नहीं होगा, ये बात का आपको ध्यान रखना है। मे बी उनको लग रहा था जब तक कनेक्शन चलेगा चलाएंगे, जब नहीं चलेगा तो एंड कर देंगे, लेकिन उनको आपकी जैसे आदत हो गई है, जैसे कहते हैं ना ज़रूरी, इतना ज़रूरी तो कैसे हुआ, तो बस वही है कि आप उनके लिए कब इतने ज़रूरी हो गए कि आपके बिना रह पाना इतना मुश्किल हो गया, इनको खुद नहीं पता चला। पहले वो जस्ट एक कैजुअल कनेक्शन की तरह इसको डील कर रहे थे, लेकिन right now they become obsess with you, ठीक है। सो ये है Viewers आपके लिए रीडिंग। अगर आपसे रीडिंग रेजोनेट हुई है, इससे आपको क्लैरिटी मिली है, तो प्लीज़ क्लेम करें और वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पर्सनल रीडिंग, अ, पर्सनल रीडिंग अगर आप चाहते हैं, वीडियो में दिए हुए नंबर पे आप मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ये चार्जेबल रहेगी। ओके, सो ये थी आपकी reading. God bless you, take care, uh, take care, good bye.